Hello students, welcome to PVR study. बच्चों आज की इस क्लास में आप देखेंगे कक्षा नौ की NCERT मैथमेटिक्स एक्सरसाइज आपका चल रहा है 2.5, क्वेश्चन नंबर होगा आपका 14, थर्टी नंबर तक आपने देख लिया है, स्क्रीन पर आपके सामने है। अगर आप नोट करना चाहें तो इसे नोट कर लीजिए, ठीक है। जल्दी करिए जिससे कि हम आगे बढ़ सकें और अगला क्वेश्चन आपको दिखा सकें, ठीक है। चलें फिर अगला क्वेश्चन, चलिए इसको नोट कर लीजिए। वीडियो का जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया गया, आप इसे डिटेल में जाके देख लेना, समझ लेना, ठीक है। पिछले क्लास में मैंने इसे पढ़ाया था। क्वेश्चन नंबर 14 आपके सामने आ चुका है। 14 नंबर प्रश्न ध्यान से देखिए, कह रहा कि वास्तव में घनों का परिकलन किए बिना निम्नलिखित में से प्रत्येक का आपको मान ज्ञात करना है, मतलब find the value of following equations. कहने का मतलब इनको आपको घन नहीं करना है कि 12 का 3 घात का मतलब क्या है, लिख दो, फिर इसको लिख दो, जोड़ लो दो लाइन में, ऐसा नहीं करना है। फिर कैसे करेंगे, सूत्र से करेंगे, सर्वसमिका से करेंगे। ध्यान दीजिए प्यारे साथियों, ये सर्वसमिका होती है यक्स का क्यूब धन वाई का क्यूब धन जेड का cube equal three x y z. आप कहोगे ये कहाँ होता है? होता है, ये होता है कब? जब x plus y plus z equal zero, जब ये जीरो होता है तब इसका मान इतना होता है। अभी आपने पिछले क्वेश्चन में देखा होगा, है ना। तो ये इतना है या नहीं है इस क्वेश्चन में, इसकी हम जांच करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे, इसकी जांच करेंगे। देखो x plus y plus z equal zero होने की जांच, यहाँ लिख लीजिए, इसको मैं अपनी तरफ से लिखवा रहा हूँ, कोई गड़बड़ नहीं है। इसकी जांच करने का मतलब यह है कि हम सारे मान ऐसे रखेंगे, जो भी मान दिए हैं बराबर अगर जीरो होता है तो हम इस सर्वसमिका का यूज कर सकते हैं, अगर ये जीरो नहीं होगा तो नहीं कर सकते हैं। इसको अगर देखिए आप तो पाँच सात बारह और ये माइनस बारह और प्लस बारह इक्वल जीरो, भैया ये सब जीरो हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा। यानी ये क्या है, जीरो है, बराबर जीरो है ना। तो यहाँ पे लिखिए बराबर जीरो है। अतः हम उपरोक्त सर्वसमिका का प्रयोग कर सकते हैं, प्रयोग कर सकते हैं, ठीक है, क्लियर। तो चलो भैया सर्वसमिका का प्रयोग कर लेते हैं, फिर देर किस बात की, नीचे दिख तो रहा होगा मुझे उम्मीद है। इतना आप लिखिए, स्क्रीनशॉट लेते जाइए और क्लास को पूरा एंड तक देखिएगा। अगर आपको सीखना है, पूरी गारंटी है समझ में आएगा, बीच में छोड़ के नहीं जाना, ठीक है। बात को भी सुनिए और देखिए भी, दोनों तभी हो पाएगा, क्योंकि कुछ बातें हम बोल देते हैं लिखते नहीं हैं, इसलिए सुनिए भी, ठीक है, क्लियर।
सर्वसमिका लगाइए, x का क्यूब, y का क्यूब, z का क्यूब, three x y z. X का मान हमें बारह दिया है तो बच्चा ये बारह का क्यूब हो जाएगा। हाँ क्लियर, इसमें कोई दिक्कतें नहीं है। आ, सात का क्यूब हो जाएगा y का मान, z का मान दिया बच्चा पाँच, पाँच का क्यूब। लेकिन हमें इन क्यूब वूब से कोई मतलब नहीं, क्योंकि फाइनल में ये इसके बराबर होता है। तो हम लिखेंगे तीन गुणे यक्स, यक्स का मान माइनस बारह, वाई वाई का मान सात और जेड का मान पाँच। सबका गुणा कर लीजिए, ये सात पचे पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस का तीन में गुणा कर लो, इसको बारह में गुणा कर लो बेटा। सबका जो गुणा कर लोगे तो बारह सौ साठ आएगा। कैसे आएगा मैं दिखा भी देता हूँ, ध्यान दीजिए। ये माइनस का छत्तीस आएगा और ये आपका आएगा सात से गुणा कर लो, छोटा छोटा कर लो अच्छा रहेगा। मैं थोड़ा स्टेप बाय स्टेप बता देता हूँ, नहीं तो सीधा सीधा लिखो यार। माइनस बारह सौ साठ आएगा, गुणा कर लेना, कोई डाउट है तो बताना। अब कोई छोटा बच्चा तो हो नहीं तुमको गुणा करना सिखाएं, बेसिक नहीं आती कमेंट करिएगा। रात नौ बजे से जीरो लेवल मैथ देखिए, ये भी सिखाया जाता है। सबको समझ में आया बोलिए यस। और जल्दी से सभी बच्चे अपना नाम, क्लास और ज़िले का नाम कमेंट जरूर करिए, जिससे मैं समझ सकें कि आप पूरा क्लास देखे हो और कहाँ से जुड़े हो, ये ज़रूर बताना, अपने शहर का नाम। बहुत बहुत थैंक यू। क्लास को शेयर करना बच्चों, हम जल्दी ही आपकी पूरे एक एक घंटे की लाइव क्लास लाने वाले हैं। आप चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन करिए, जिससे कि आप लाइव पढ़ सकें। और PVRstudy का टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करना बेटा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल पे हम आपको क्या करते हैं, पूरा फुल कोर्स सिस्टम से देते हैं। टेलीग्राम पे आप PVRstudy टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना। ये नंबर आप नोट कर लीजिए, seven eight four three eight three two triple nine. इस नंबर पर आप हमसे फ़ोन करके भी इंक्वायरी कर सकते हैं क्लास के बारे में, लेकिन फ़ोन पे क्वेश्चन नहीं बताया जाता। क्वेश्चन हमेशा यूट्यूब चैनल पे ही आता है, याद रहे। आप हमारी प्रीमियम क्लास ज्वाइन करेंगे फीस वाली, उसमें हम आपको क्वेश्चन बताएंगे, फ़ोन पे हर तरह से बताएंगे। लेकिन यूट्यूब पे बिल्कुल फ्री पढ़िए और सिर्फ यूट्यूब पे पढ़िए, ठीक है। तो बच्चों क्लास को शेयर जरूर करना, बिल्कुल फ्री पढ़ाते हैं यूट्यूब पे, सब कुछ फ्री।